मैं हमेशा तुमसे कहता हूँ, लेकिन तुम मेरे बात कभी ने सुनते हूँ, तुम्हें पढ़ाए करनी चाहिए नहीं करनी है देखो इह क्या है? इसे प्लो अफटाइंग कहते है जब तुम आलस करोगे तो ये टाइम इसी तरह बैकर तुम्हारे उपर से यूँ ही निकल जाएगा वो क्या होता है डोरी माँ तुम्हें और समझाना पड़ेगा तुम तु बल्कुल भी समझदार नहीं है नो बता और समझदार बनने के लिए तुम्हें पहले पढ़ाई करनी चाहिए समझ गए लेकिन आज देस के लिए भी ज़्यादा अच्छे से पढ़ाई नहीं की थी ये सच में? आज का रिसल्ट क्या होगा? मैं कुछ नहीं कर पा रहा हूँ मुझे सब पता है मैं कितने भी खोशिश कर लू लेकिन मुझे से कुछ नहीं होगा बरा मत सोचो ये क्यो है? इससे तुम्हें पता लगेगा कि तुम कितने नेगेज़िव सोचते हो और ये कौन सा गैजिट है? ये है बाटी मेरेंट मेरा लो अफ्टाइम की तरह ये नेगेज़िव इंसान की तरह इस गैजिट में कुछ शब्दों के एक्सपेशन्स भर हुए है जिससे तुम गैजिट की मदद से बेख सकते हो तुमने जो भी कहा मुझे कुछ समझ नहीं आया ये क्या थो डूरेमो इस कहावत है लो मुझे की वज़े से बुरा होना ये तुमने ही बता रही है ये तो मज़ेधार है उजो अटाइक नहीं है अई ये खिलाने नहीं है लो बता मैंने निकाला था तुम्हें चीज़ें दिनाने के लिए लुक्ता ऐसे बहुत सी चीज़े कर सकता हूँ, इसका switch on कर देता हूँ तुम पढ़ाई नहीं कर रही हो, मुझे बस इस साल के result का इंतजार है दुख हुआ, मुझे बहुत दुख हुआ अब कि उसके कान खराब होते हैं ये तु फिर से negative बन क्या लालालालालाला, पाय, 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 पाय नवीता, तुम हमेशा negative रह जाओ और मुझे तो देखो, मैं हमेशा कितना ज्यदा खुश और हस्ते रहता हूँ आज भी दो लोगों ने मुझे अपने साथ खाने पराने के लिए का है अब मैं इस confusion में हो, मैं किसके साथ जाओं हाँ इस का मतलब है इस का मतलब है जूटे रहे जूटे रहे जूटे रहे इस का मतलब है अचानल ख़ब्रों बतार चमच नहीं लगा तुम यहां हो तुम दोनों इतने लाल और इतने चमच तर क्यों लग रहे हो खुश खबरी है अपसे ग्राउंड पर बेस्बॉल की स्पेशल ट्रेनिंग होगी बॉल अच्छे से पकड़ना तुम सब क्या कर रहे हो अच्छे से पकड़ो यह वागी सब बेकार है अतनी तेजबॉल नहीं पकड़ सकता हूं क्या हुआ सुन्यो मुझे तुमारे बगल में खड़े ओकर तुमें शांदार स्विंग काते हुए देखना है क्योंकि मैं अपने प्रेक्टिस वेंग की जबहें तुम से सो गुना जैदा अच्छे से देखता हूं ना चीक है सुन्यो अब तुम क्या चरो अरे वाद जियान तयार हो जाओ अच्छे से पकड़ना तिक है क्या कर रहे हो बहुत सही से पकड़ो जैन तुम आपकर किसी और किलाई जे कम नहीं होता क्या सच में सुन्यो हाँ मैं सच कह रहा हूं तुम बड़े ब्याच में कहल सकता हो मसका लगा हूं चलो भी सुन्यो मुझे अब शर्म आ रही है हां वागई बेस्बॉल में किसी भी मैश्विक करने भी कोई कुछ से जी नहीं सकता है जियान तो पिखल गया और भीवकों बन गया सुनियों से मस्का लगा रहा होगा मस्का? तुम जैसे ना समझ सनी पढ़ना बहुत आसान होता है जब तुम किसी से जूट बोलते हो और भी खुश हो जाते हैं तुम दे मुझसे जूट कहा? अरे वागई जियान तुम करना सुनियों मेरा दोस्ता बागे जाकर मड़े मैश के वाइबार है यह देकर मैं बहुत खुश हो तुम इतना मसका क्यों लगा रहे हो? अरे नहीं जियान मैं तो सच में पूरे मन से तुम्हारे इतने अच्छे अच्छे तार्यफ करा हूँ लेकिन तुम लाल हो रहे हो अरे तुम जूश करे हो नीयों अरे वाजा करें लेकिन लिए तुम्हारी इंपके से हुई यह तो बहुत मज़ेदार गैजट है अरे हाँ मैं अभी जाकर गैजट शिजुका को भी दिखाता हूँ जिजु से चमकने लगा अरे शिजुका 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 लगता नहीं कि आज के ड़े मेरे 90 माक्स आप आएंगे देखी सुगी तुम्हारे तक पूरे माक्स आएंगे ना मैं कोशिश तो पूरी करता हूं लेकिन मुझे भी तुम्हारी तरह हमेशा फूर माक्स चाहिए ऐसा मत को हो शीजुका कि रहर अन्हें है कि अन थाफ औपको मिखेश तो सकते हैं प्रिस्व करेंट देखी सुच हो तक समुक्राम धी और नहीं मुझे मामक। कभी कभी मैं सोचता हूँ शिजु का दीगी सुखी के साथ इतना क्यू रहती है तुम बहुत चल दी नहीं किते वो जाते हो नो बता वो पढ़ाई में अच्छा है स्पोर्ट्समेन भी है समझदार है वो बहुत अच्छा लर्गा है मैं उसके जामने कुछ नहीं इसका मतलब क्या है रो रे मौन इसका मतलब होता है कि दुख्य के रहे में गिर जाना अरे हां ये मुझ पर भी लागू होता है ना बस थोड़ा सा थोड़ा सा चिनों वापिस घर चलते हैं इसे कहते है मन का भारी होना और जिस तरह से मैंचर रहा हूसे कहते हैं काटो बना रास्ता तुम अची चीज़ों के बारे में सोचना होगा मैं नहीं सोच पारा, पूरी दुनिया तेरे में नो बता, चलो मुझे अचेला जोड़ो लेकर अगर तुम्हे तुमका भी भी बात नहीं समझते चले जाओ डोरे मार पर नो बता कोई भी मुझे नहीं समझता, मुझे ऐसा लगता है जैसे मैं बहुत जादा अकेला हूँ मैं सबसे दुखी तान हूँ तुम लोग यहां सुगा के वक्त इतनी अंधिरे में शोर क्यों कर रहे हैं यह तो नो बता की आवाज है अच्छी बात है, तुमसे बात करनी थी मेरा रिजल्ट अच्छा नहीं तुम मुझे राटने आये हैं न क्यों राटूंगा? तुम जानते हो तुम्हें कितने मार्क्स मिले हैं? पता नहीं लेकिन मुझे हमेशा जो सही जवाब लगता है वो आखे में गलत ही निकलता है लेकिन तुमने इस बार ज़्यादा गलतिया नहीं किये हैं तुम्हें मिले है 65 मार्क्स तुम कभी-कभी तो अच्छी पढ़ाई करते हो 65 मार्क्स पम्हें करते हैं पर ज़्याद में आखे हैं पर उचाँ कि यहां प्लम का फूल है यह तो दिख रहा है और यहां भी है यह अच्छा लग रहा है कि यहां कि यहां कि अध्याय कि कोई तो पास आ रहा है शायद उसके बहुत बड़े-बड़े कदम है वो क्या है मुझे कुछ दिखाएने दिरा लेकिन कोई बड़ा लग रहा है पर से वही हवाँ शायद कोई आने बाला होगा कि यहां कि आीやって मैं बड़न कि यहां कि भी है ंधle भी कि यहां कि अभा बड़े बाला है अब है और ड्र गहां ले यहां स आसे वी है और यहां कि है रहा है झाल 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 झाल